दोस्तों, अगर आप GeForce Experience लॉन्च नहीं कर पा रहे हो, आपके में एरर आ रहा है zero x zero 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 three वाला, तो मैं आपको कुछ सोल्यूशन बताऊंगा जिसके जरिए आप अपने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो चूंकि ये एरर किसी भी वजह से आ सकता है, इसलिए इसके सोल्यूशन भी मैं पाँच सात बताऊंगा और इसमें से किसी भी सोल्यूशन से आपकी प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। तो आपको सारे सोल्यूशन ट्राई करने हैं और हर एक को ट्राई करने के बाद आपको देखना है कि आपका प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है कि आपका अगर विंडोज़ अपडेट ना हो तो आप पहले अपडेट कर लो और उसके बाद देखो कि प्रॉब्लम आपका ठीक हुआ कि नहीं। सेकंड चीज़ हम लोग क्या करेंगे कि मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया है जहाँ से आप Nvidia का क्लीनअप टूल डाउनलोड करोगे। मैंने ये डाउनलोड किया हुआ है। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको रन करना है। ये क्या करेगा कि Nvidia से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी ऐप या ड्राइवर जो भी है, उसको आपके सिस्टम से क्लीन कर देगा, मतलब रिमूव कर देगा। यहाँ पे एक्सेप्ट करोगे आप, यहाँ पे यस करोगे तो ये रिमूविंग का आ, काम ये शुरू कर दिया है। ये पाँच मिनट लेगा और आपके सारे ड्राइवर को, GeForce Experience को, जो भी ऐप है Nvidia से रिलेटेड, सबको ये पूरी तरह से क्लीन कर देगा आपके सिस्टम को। और उसके बाद आपको सिस्टम को रिस्टार्ट करने के लिए बोलेगा, तो सिस्टम आपको रिस्टार्ट करना है। अगर नहीं बोलता है तो भी आपको सिस्टम रिस्टार्ट करना है। ओके, सिस्टम रिस्टार्ट होने के बाद हमें क्या करना है कि हम लोग GeForce Experience को फिर से डाउनलोड करेंगे और इंस्टॉल करेंगे और उसके थ्रू Nvidia का ड्राइवर डाउनलोड करेंगे। तो कोई भी एक ब्राउजर आप खोल लो और यहाँ पर हम लोग Nvidia dot com लिखेंगे। Nvidia की वेबसाइट जब खुल जाएगी तो आपको यहाँ पे ड्राइवर्स पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे जी फोर्स ड्राइवर्स पे क्लिक करना है और यहाँ से हम लोग डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है तो मैं उसी को इंस्टॉल कर लेता हूँ। इसको रन करेंगे हम लोग। अब ये थोड़ी देर में इंस्टॉल हो जाएगा और इसके थ्रू फिर हम लोग Nvidia का ड्राइवर डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे एग्री एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे ही ये इंस्टॉल होगा आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा, तो आपके पास ऑलरेडी Nvidia का अकाउंट तो होगा, यहाँ पर लॉगिन कर लो। अगर नहीं है तो यहाँ से क्रिएट अकाउंट पे करके जैसे आप बाकी अकाउंट क्रिएट करते हो वैसे ही क्रिएट कर लेना है। मैं लॉगिन करके फटाफट से उसके बाद आगे का प्रोसेस बताता हूँ। जैसे ही आप लॉगिन करोगे यहाँ पे लिखेगा नो ड्राइवर फाउंड और यहाँ पे कंटिन्यू करने के लिए देगा। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका ड्राइवर डाउनलोड होने लगेगा Nvidia का। अगर ऐसा अपने से नहीं देता है तो आप ड्राइवर वाले सेक्शन में यहाँ पे आकर के इसको डाउनलोड कर सकते हो। इंस्टॉलेशन का प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए आप लोग वीडियो छोड़ के मत जाना। दोस्तों ड्राइवर हमारा डाउनलोड हो गया है, तो आप हर बार एक्सप्रेस इंस्टॉलेशन करते होंगे, लेकिन इस बार हम लोग एक्सप्रेस इंस्टॉलेशन नहीं करेंगे। यहाँ पे कस्टम इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे। ओके, तो ये दोनों चीज़ें सेलेक्ट होनी चाहिए। ये तो ऑलरेडी सेलेक्ट है, उसको आप कुछ कर भी नहीं सकते, लेकिन ये नीचे वाला सेलेक्ट होना चाहिए। और ये मेन चीज़ है परफॉर्म ए क्लीन इंस्टॉलेशन, यहाँ पर हम लोग टिक करेंगे और इंस्टॉल करेंगे। तो ड्राइवर हम लोग का इंस्टॉल हो गया है। अब आप चेक कर सकते हो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो गई होगी। फिर भी नहीं होती है तो नेक्स्ट कुछ और सोल्यूशन मैं बता रहा हूँ आपको। आपको क्या करना है कि Nvidia के ही कुछ फाइल्स हैं जिसको आपको अपने फायरवॉल में इनेबल करना होगा, अलाउ करना होगा, क्योंकि उससे भी कभी-कभी दिक्कत आ जाती है। तो वैसे मेरे इस सिस्टम पे कैस्परस्की का एक एंटीवायरस है, तो विंडोज़ सिक्योरिटी जो है वो डिसेबल है, लेकिन फिर भी मैं आपको दोनों चीज़ बता दे रहा हूँ। कैसे ऐड करना है वो मैं वर्चुअल मशीन पे बता दे रहा हूँ और फाइल कहाँ पे मिलेगी आपको वो मैं उसका पाथ बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है कि आप आ जाओ सी ड्राइव में। सी ड्राइव में आपको पहले तो प्रोग्राम फाइल्स में चलना है, यहाँ पे एक फाइल आपको मिलेगी और आ जाओ आप यहाँ पे Nvidia कॉरपोरेशन में और इसमें आप आ जाओ एनवी कंटेनर में।
इसमें ये जो फाइल आपको N V container dot E X E, ये एक फाइल है, इसको ऐड करना है। और सेकंड फाइल जो है, आप बैक आ जाओ और इस बार आपको चलना है प्रोग्राम फाइल्स एक्स एटी सिक्स में, और इसमें भी आप आ जाओ Nvidia कॉरपोरेशन में, और इसमें आपको एन वी नोड में जाना है और यहाँ पे आप नीचे आओगे तो Nvidia web helper dot E X E, ये दोनों फाइल को फायरवॉल में अलाउ करना है। अलाउ कैसे करोगे वो मैं वर्चुअल मशीन पे बता दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें विंडोज़ सिक्योरिटी मेरी डिसेबल थी। आपको आ जाना है सेटिंग में, यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करो आप। सेटिंग में आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाना है, यहाँ पे विंडोज़ सिक्योरिटी को ओपन करना है और यहाँ पे फायरवॉल एंड नेटवर्क प्रोटेक्शन को ओपन करना है। यहाँ पे allow an app through firewall करना है और यहाँ पे चेंज सेटिंग पे क्लिक करना है। और अब यहाँ पे अलाउ अनदर ऐप पे आप क्लिक करोगे तो आपको वो सेलेक्ट करने के लिए देगा, ब्राउज करने के लिए कि आपका फाइल कहाँ पे है। तो जो फाइल मैंने आपको बताया वहीं से आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लो ये अगर वही फाइल है तो इसको आप बस सेलेक्ट करोगे और यहाँ से ओपन करोगे और यहाँ पे आप ऐड कर दोगे तो ये ऐड हो जाएगा। और जब यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ये वाली फाइल थी, यहाँ पे जब ऐड हो जाएगा तो आपको ये दोनों जगह टिक कर देना है। यहाँ पे भी टिक होना चाहिए, पब्लिक वाले में भी और प्राइवेट वाले में भी। और उसके बाद से यहाँ पे आप ओके कर दोगे तो ये फायरवॉल में अलाउ हो गया आपका। इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आप अगर वीपीएन यूज़ करते हो तो वीपीएन को आप डिसेबल करके देख लो कि आपका लॉन्च हो रहा है कि नहीं। और एक चीज़ और मैं बताऊंगा कि जो लोग सी क्लीनर यूज़ कर रहे हैं, सी क्लीनर में एक सेटिंग है, अगर आप सी क्लीनर यूज़ करो तभी ये करना, नहीं तो उस वजह से नहीं हो रहा होगा। यहाँ पे आप परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजर में जब आओगे तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक्टिव प्रोग्राम और स्लीपिंग प्रोग्राम। तो आपको देखना है कि स्लीपिंग प्रोग्राम में जैसे यहाँ पे तीन आइटम दिखा रहा है पहले से, तो स्लीपिंग प्रोग्राम में Nvidia से रिलेटेड कोई चीज़ यहाँ पे है कि नहीं। जैसे मान लो यहाँ पे एक्सबॉक्स दिखा रहा है, तो अगर Nvidia से रिलेटेड कोई चीज़ यहाँ पे दिख रहा है तो यहाँ पे आपको वेकअप पे क्लिक कर देना है, तो ये हट जाएगा। तो अगर इस वजह से आपकी प्रॉब्लम हो रही होगी तो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आगे नेक्स्ट सोल्यूशन जो है वो हम लोग क्या करेंगे कि Nvidia के कुछ सर्विसेज हैं उसको हम लोग रीस्टार्ट करेंगे। उसके लिए आपको विंडो और आर प्रेस करके रन टूल खोलना है और यहाँ पे services dot M S C type करना है। जब आप खोलोगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। आप सीधे स्क्रॉल करके आ जाओ एन वाले सेक्शन में, जहाँ से एन शुरू हो रहा है, और Nvidia आपको खोजना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो Nvidia display container, Nvidia frame view S D K और Nvidia लोकल सिस्टम। आप इसमें से देख रहे हो दो रन कर रहा है, बीच वाला रन नहीं कर रहा है। दो रन कर रहा है, बीच वाला रन नहीं कर रहा है। तो जो रन कर रहा है उसको फिर से रीस्टार्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे, और जो रन नहीं कर रहा है उसको स्टार्ट कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट सोल्यूशन ये है कि कई बार नेटवर्क के कुछ प्रॉब्लम की वजह से भी दिक्कत आ जाती है, तो हम लोग नेटवर्क सॉकेट सेटिंग्स को एक बार रीसेट करके देखेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आप सी एम डी खोलो, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके। मैं इसको भी वर्चुअल मशीन में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जैसे ही मैं कमांड एग्जीक्यूट होगा तो ये रीस्टार्ट करने के लिए बोलेगा। तो मैं मेन सिस्टम पे बताऊंगा तो रिकॉर्डिंग जो हो रही है वो रुक जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग कमांड डालेंगे net S H winsock reset और इंटर करेंगे, तो ये तुरंत हो जाएगा। और आपको यहाँ पे दे रहा है you must restart the computer in order to complete the reset. तो आपको सिस्टम को अपने रीस्टार्ट करना होगा।